अमरोहा जिला उत्तर प्रदेश से दीपक वशिष्ठ जी हैं। इनका प्रश्न है कि लक्ष्मी हृदय स्तोत्र और नारायण हृदय स्तोत्र, इसमें से कौन सा स्तोत्र पहले पाठ करना चाहिए तथा स्तोत्र पाठ करने की क्या विधि है और इन स्तोत्रों के पाठ करने का क्या फल होता है। देखिए, मुख्य रूप से पहले माता लक्ष्मी के स्तोत्र का पाठ करें, लक्ष्मी हृदय स्तोत्र का पाठ करें और फिर नारायण हृदय स्तोत्र का पाठ करना चाहिए, क्योंकि पितुः दस गुणा माता, माता का स्थान पहले होता है। आप कहीं भी देखें, कोई भी समास करें या जैसा भी हो, नाम लेते हैं हम लोग तो लक्ष्मी नारायण, राधा कृष्ण, सीताराम, गौरी शंकर, ये संस्कृत में भी ये समास की ये प्रक्रिया है कि वो जो है समास में मातृशक्ति पूर्व में चली जाती हैं। और पहले भी अगर माता पिता दोनों ही खड़े हैं तो पुत्र को सबसे पहले किसे प्रणाम अभिवादन करना चाहिए, तो वहां लिखा हुआ है सबसे पहले माता का अभिवादन करें। गुरु, माता पिता और कितने भी जो है आदरणीय महापुरुष खड़े हों, उन सब में सबसे पहले प्रणम्य माता होती है। तो इस दृष्टि से सबसे वो माता है, लक्ष्मी माता है, वो भी हमारी माता है। तो इसलिए सबसे पहले स्तोत्र लक्ष्मी नारायण के भी स्तोत्र में सबसे पहले माता लक्ष्मी का हृदय स्तोत्र पाठ हो, बाद में नारायण हृदय स्तोत्र का पाठ होना चाहिए। और दूसरी बात, आपने कहा कि इन स्तोत्रों के पाठ करने के क्या फल हैं। देखिए, शास्त्रों में यद्यपि स्तोत्रों के पीछे बाद में फलश्रुति होती है, जिसमें बताया गया है कि इसका पाठ करने से ये होता है, ये होता है, ऐसा होता है। किसी स्तोत्र में नहीं है, प्रायः सभी स्तोत्रों में है। और जिनमें नहीं भी है या जिनमें बहुत फलश्रुतियां लिखी हैं, तो उनमें भी जो मन में संकल्प करके आप पाठ करते हैं, कोई मंत्र है जिस मंत्र में कोई फलश्रुति नहीं है, मंत्र का जप है, परंतु मंत्र का उद्देश्य क्या है, उद्देश्य अवश्य रखना चाहिए, संकल्प अवश्य करना चाहिए कि उद्देश्य आपका भगवत प्रीत्यर्थ है, भगवान की प्रसन्नता है, भक्ति प्राप्ति अर्थ है, या कोई धर्म में अभिरुचि है, ब्रह्म वर्चस्व की सिद्धि है, या कोई लौकिक धन बल पुत्र आदि की और भी कोई इच्छा है, तो उसको संकल्प में बोला जाता है। तो वो स्तोत्र, वो स्तुति, वो पाठ, वो मंत्र वही फल देने में नियुक्त हो जाता है और वो समर्थ भी है। ऐसा नहीं है कि कोई देवता विशेष ही या कोई मंत्र विशेष ही किसी चीज को देने में समर्थ है। हमारे यहाँ प्रत्येक देवता और प्रत्येक देवता के प्रत्येक मंत्र आपकी अभीष्ट सिद्धि करने के लिए और जो है समर्थ हैं। वे आपकी संपूर्ण रूप से अभीष्ट सिद्धि कर सकते हैं और करते हैं। और यह भी बताया गया है कि भाई इसके लिए इस देवता की, इस मंत्र की आराधना करें, इसके लिए इसकी करें, ये भी है। और मुख्य रूप से उस मंत्र में हर तरीके की सामर्थ्य है। आप जिस तरीके से जैसा संकल्प करके जो जिस उद्देश्य से जो कार्य करते हैं, आपकी अभीष्ट की सिद्धि उसी से हो जाती है। और तीसरी बात आपने कहा कि स्तोत्र पाठ करने के नियम का क्या है, तो देखिए श्री याज्ञवल्क्य शिक्षा ग्रंथ में 6 पाठ करने के, स्तोत्र पाठ करने के नियम बताए गए, विधि बताई गई है कि इस तरीके से पाठ किया जाए, और 6 तरीके के निषेध बताए गए कि इस तरीके से ऐसे ऐसे पाठ नहीं किया जाए। तो देखिए भगवान याज्ञवल्क्य अपनी शिक्षा में क्या कहते हैं, कैसे पाठ करना चाहिए। पहले विधि वाक्य बतला रहे हैं। 6 पाठों के गुण हैं कि माधुर्यम अक्षर व्यक्ति पदच्छेदस्तु सुस्वरः धैर्यम लय समर्थन च षडेते पाठका गुणाः। ये पाठ करने के और पाठक के ये 6 गुण होते हैं। माधुर्यम मधुरता पूर्वक स्वर में, अक्षर व्यक्ति स्पष्ट रूप से अक्षरों को व्यक्त करते हुए, उच्चारण करते हुए सुस्पष्ट रूप से, पदच्छेदस्तु सुस्वरः, और ऐसा नहीं कि वो सबको मिला करके बोलते जा रहे हैं, जहां जहां जो पद हैं उन पदों का पृथक पृथक, या जो है समस्त पद है तो उसको समस्त पद के रूप में, संधि पद है तो उसको संधि रूप में, पर उनको अलग अलग पदों का स्पष्ट रूप से उच्चारण करके पाठ करना चाहिए। और सुस्वरः एक स्वर में पाठ करना चाहिए। कभी जोर से बोल रहे, कभी धीरे बोल रहे हैं, कभी कुछ स्वर बदल दिया, और वो स्वर भी शास्त्रीय होना चाहिए। किसी गाना की तर्ज पे आप गा रहे हैं स्तोत्र को, पाठ को, तो ये, या कोई लौकिक ग्राम्य गीत, जिसको गाना को हमारे यहाँ संस्कृत में ग्राम्य गीत कहा जाता है, तो ग्राम्य गीतम न शृणुयात, ये जो है स्मृति वचन है कि लौकिक गीतों को, ग्राम्य गीतों को, किसी नायिका या नायक के ऊपर गाए गए गीतों को नहीं सुने, न ही उनकी तर्ज पर बोले।
उनकी तर्ज पर बोलना, ये जो है जब गुरु महाराज से अंतिम उपदेश लेकर के ब्रह्मचारी अपने गृहस्थाश्रम में प्रवेश करने के लिए जाता है, तब कहा गया है कि ना गांव के गीतों को सुनना, ना जो है संगीत में ज्यादा पढ़ना, वो भगवान के नाम के लिए और कीर्तन के लिए बजाया जा सकता है, पर ऐसे तरीके से संगीत न सुनना और ग्राम्य गीतों की तर्जों पर कोई भी ये जो है स्तोत्र आदि के पाठ नहीं करना। तो वो सत्स्वर माने जो स्वर श्रेष्ठ स्वर है उन स्वर में आप जो है बोलें, और धैर्यम, उतावलेपन से नहीं, धैर्य धारण करके गंभीर रूप से स्तोत्र आदि का पाठ होना चाहिए। लय समर्थन च, और एक लय में कभी जो है आप तार स्वर में बोल रहे हैं, कभी मध्य में बोल रहे हैं, कभी मंद्र में बोल रहे हैं, तो वो ऐसा नहीं, अपने एक लय में उसको पाठ करना चाहिए। कभी नाति विलंबम नाति शीघ्रम, ऐसा कुछ नहीं, एक अपने हिसाब से लय में। लय समर्थन च सडेते पाठका गुणाः, ये छह प्रकार के पाठकों के गुण कहे गए हैं, इस रूप से पाठ करना चाहिए। और ये कार्य बिल्कुल नहीं करना चाहिए पाठ करते समय। अब वो गिना रहे हैं भगवान याज्ञवल्क्य, वो कहते हैं गीति शीघ्री शिरः कंफी तथा लिखित पाठकः अनर्थज्ञोल्पकंठश्च षडेते पाठका धमाः। इस तरीके के ये जो है पाठक अधम कहे गए हैं। पाठ, वो ऐसा स्तोत्र पाठ करने वाला, वो पाठ अशुद्ध है, अधम है। गीति, ओ बहुत जोर जोर से गा गा करके, अगर कोई गा गा करके पाठ कर रहा है, गा कोई तर्ज में नहीं करे। शीघ्र बहुत जल्दी जल्दी पाठ कर रहा है। त्वरांच परिवर्जयेत लिखा हुआ, त्वरा न करे, शीघ्रता न करे, त्वरा शीघ्रता नहीं करना चाहिए। और तथा शिरः कंपी, कोई पाठ कर रहे हैं और ये सिर को हिला रहे हैं, ऐसे ऐसे कर रहे हैं, या कोई अपना जो है गात्र हिला रहे हैं, घुटना हिला रहे हैं, कोई भी शरीर का अंग पाणि पाद आदि चापल्य वर्ज्यम, किसी भी तरीके की चपलता को छोड़ते हुए। तथा लिखित पाठ का, अपने हाथों से ही स्तोत्र लिख लिया है उसका पाठ कर रहे हैं, किसी ब्राह्मण के द्वारा लिखा हुआ होना चाहिए। ना ब्राह्मण लिपिम पठेत, निषेध कर दिया गया है कि जो है अब ब्राह्मण के द्वारा लिखा हुआ स्तोत्र आदि का पाठ न करे, हो सकता है उसमें अशुद्धि रह जाए। जो व्याकरण वेत्ता हो, व्याकरण इत्यादि का जिनको ज्ञान हो, उनके द्वारा और शुद्ध रूप में लिखित शुद्ध रूप में अगर कोई पुस्तक आदि भी आपको किसी प्रेस से मिलती है तो उसको किसी ब्राह्मण आदि को, श्रेष्ठ व्यक्ति को दिखा करके कोई उसमें अशुद्धि तो नहीं है, तब पाठ प्रारंभ करना चाहिए। अन्यथा पुस्तकों में भी बहुत तरीके की अशुद्धियां रहती हैं और वो फिर वैसा ही याद कर लेते हैं, तो वो सब ठीक नहीं है, वो पाठ अधम हो जाता है, बतला रहे हैं। तथा लिखित पाठ का अनर्थज्ञ, और जो पाठ कर रहे हैं उसका मतलब नहीं पता है क्या हम कर रहे हैं, तो वो पाठ भी श्रेष्ठ नहीं बताया गया है। यद्यपि संस्कृत में जो कहा जा रहा है उसका अर्थ हर व्यक्ति को नहीं आएगा, फिर भी वो पाठ करे, ऐसा नहीं है कि पाठ को छोड़ दे, हमको अर्थ नहीं पता इसलिए हमने छोड़ दिया, नहीं, पाठ करे, परंतु वो उत्तम पाठ नहीं है। कहीं न कहीं जिसका अर्थ लिखा हो या किसी विद्वान से उसका अर्थ समझ ले, उसका भाव समझ ले और मन में उस देवता की प्रार्थना करते हुए, उस देवता का चिंतन करते हुए, अपने अभीष्ट की प्रार्थना करते हुए, देवता के स्वरूप और उस श्लोकों का अर्थ का चिंतन करते हुए पाठ करना चाहिए। अनर्थज्ञ। अल्पकंठश्च, कोई मन मन में पढ़े तो मन मन में तो मंत्र का जप किया जाता है, स्तोत्र आदि का तो वाचन रूप में जो दूसरे लोग सुन सकें, इस तरीके से वाचिक या उपांशु रूप से स्तोत्र का पाठ किया जाता है। मुख्य रूप से वाचिक पाठ ही श्रेष्ठ है, उपांशु और मानसिक पाठ निषिद्ध है। पर मंत्र में इसका उल्टा है, मंत्र तो मानसिक ही श्रेष्ठ है, वाचिक या उपांशु जो है श्रेष्ठ नहीं है। इसलिए अल्पकंठ होकर के बहुत मन मन में नहीं पढ़ना चाहिए, सुस्पष्ट रूप से, ताकि आगे विराजमान देवता या बगल में कोई और भी बैठा हो तो वो भी सुन सके, इस दृष्टि से पाठ करना चाहिए। तो ये पाठकों के गुणागुण बताए गए, ये गुण हैं और अवगुण भी हैं। इस दृष्टि से गुणों का पालन करते हुए और निषेधों का अवगुणों का परिवर्जन करते हुए पाठ करना चाहिए। ये पाठ की विधि वैदिक मंत्रों में तथा स्मार्त इत्यादि सूत्रों में तथा स्तोत्र आदि और भी पुराण आदि के वाचन में सर्वत्र ही लागू होती है। और भी पाठ आदि के विशेष नियम भी हैं, तो वो भी व्याकरण आदि का ज्ञान रख करके, और जहाँ से जिस वर्ण का उच्चारण बताया गया है कि जो कंठ वर्ण है उनको कंठ से उच्चारण करते हुए, तालव्य शकार आदि का वहाँ से उच्चारण करते हुए, मूर्धन्य जिह्वा मूली इत्यादि जो भी जैसे वर्ण है उनको जहाँ से उच्चारण करने का प्रयत्न इत्यादि के बारे में जान करके तब ये सब उच्चारण करना चाहिए। उच्चारण कैसे करना चाहिए, ये जो विधि है ये शिक्षा ग्रंथों में है। हमारे यहाँ बहुत प्रकार की शिक्षा हैं, 1131 शाखाएं और प्रत्येक शाखा की लगभग अलग अलग शिक्षा है। और वो मुख्य रूप से पाणिनीय शिक्षा, याज्ञवल्क्य शिक्षा है ना, वशिष्ठ शिक्षा, भारद्वाज शिक्षा, कौंडिन्यायन शिक्षा, अन्य प्रकार की शिक्षाएं अभी भी वर्तमान में लगभग 200-250 शिक्षा ग्रंथ प्राप्त होते हैं, उनमें उच्चारण से संबंधित विवरण ही है और उसको अधिगम्य करना हम सभी ब्राह्मणों का मुख्य रूप से कर्तव्य है और सभी को बतलाएं और स्वयं भी पालन करें। हर हर महादेव।